Hello guys, welcome to another video. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कुछ ऐसी चीज़ें जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रही हैं, मेरी फेवरेट बन चुकी हैं, जिसमें है एक chikankari kurta set, कुछ ज्वेलरी पीसेस एंड कुछ मेकअप प्रोडक्ट्स। तो चलिए जल्दी से हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for such more videos and आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Dahiya Anu. Now let's get started. सबसे पहले मैं आपके साथ ज्वेलरी शेयर करती हूँ। सो, ज्वेलरी के लिए मेरे पास ये बॉक्स है, ये रिसीव हुआ है मुझे फ्रॉम द ब्रांड बीटनिक। आपने देखा होगा मैं कभी हैवी चोकर्स वगैरह ये सब चीज़ें नहीं डालती क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा चुभती हैं ऐसी चीज़ें। बट ये जो ज्वेलरी पीस है इनके अंदर जितने भी चोकर, मुझे दो चोकर रिसीव हुए हैं एंड ये मैंने ट्राई किए, ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, मतलब स्किन पे ना बिल्कुल भी नहीं चुभते और बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। तो सबसे पहले मैं आपके साथ ये चोकर पीस शेयर करूंगी जो मेरा फेवरेट है, बहुत ही सुंदर चोकर पीस है एंड कलर ना फ्यूशिया पिंक कलर वैसे ही मुझे बहुत सुंदर लगता है, orange and fuchsia and golden ये सारे मोती लगे हुए हैं एंड then मिरर की शेप भी काफ़ी अच्छी और ये हैंगिंग भी बहुत सुंदर लग रहा है एंड ये सुपर कंफर्टेबल है क्योंकि पीछे इसमें इस तरह का फैब्रिक है। किसी भी है ना लाइट कलर के आउटफिट के साथ आप इसे पेयर कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जो मैंने ऑफ वाइट कलर का ये कुर्ता पहना हुआ है इसके साथ भी कितना सुंदर लग रहा है। आप इससे ना बहुत ही मॉडर्न लुक भी क्रिएट कर सकते हैं। मैंने इसे स्टाइल किया है एक वाइट कलर की फ्लोइड ड्रेस। आप ऐसा जो फ्लोइड ड्रेस के साथ भी इसे कैरी कर सकते हैं, बट मैंने एक श्रग भी ऐड कर दिया जो कि मैच कर रहा है इस चोकर के कलर से एंड ये ओवरऑल लुक बहुत ही ज़्यादा प्यारा आ रहा है। आप बताइएगा आपको कैसा लग रहा है, मेरा तो ये फेवरेट बन चुका है। इसके बाद जो सेकेंड है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ ये इयररिंग्स। ये भी बोहेमियन लुक क्रिएट करने में आपकी हेल्प करेंगे। किसी भी ट्यूनिक ड्रेस के साथ या शर्ट मैंने आपको बताया उसके साथ भी आप इस तरह की ये हैंगिंग इयररिंग्स डाल सकते हैं एंड ये बहुत लाइट वेट होते हैं क्योंकि ये मेटल से नहीं बने हुए, फैब्रिक है इसके अंदर एंड इस तरह की हैंड वर्क वाला काम है, लाइक इसके अंदर थ्रेड वर्क है, पर्ल है, कटदाना है एंड नीचे ये लगी हुई हैं सिप्पियाँ एंड then टैसल्स हैं। सो काफ़ी सुंदर लग रहा है। सो, किसी भी डे टाइम लुक के लिए आप इसे अपनी ना कुर्ती ड्रेस के साथ पेयर कर सकते हैं। तो white colour, pink colour, yellow colour, इन सब के साथ ये कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा प्यारा लगेगा। इसके बाद एक और है ज्वेलरी पीस, ये है silver look like you know earring. इनका साइज, वेट एंड डिज़ाइन सब कुछ बेस्ट है। सो डेली वेयर में भी ये बहुत ज़्यादा काम आएंगे। इसे आप किसी भी आउटफिट के साथ डाल सकते हैं, Indian, western, sari, kurti, top, ये बहुत ही बढ़िया लगने वाला है। नाउ जिसमें कंफर्ट की बात कर रही थी वो कर रही थी इस चोकर के बारे में। ये कितना हैवी पीस है, इस तरह के चोकर्स मेरे पास और भी हैं बट ये चोकर ना सबसे ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। फ्रैंकली स्पीकिंग गर्मियों में इसे डालें भी गए ना तो आपको एक तो वेट फील नहीं होगा और जो मेटल है ना वो इतना ज़्यादा you know अच्छे से सरफेस पे सॉफ्टनेस है उसके कि कहीं से भी पोक नहीं करेगा आपके नेक पे। सो, आप देख सकते हैं इसके अंदर मेटल है, साथ में पर्ल है एंड मिरर है एंड डिफरेंट कलर के मिरर इसके अंदर ऐड किए हुए हैं तो बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल हो जाएगा। वी नेक या डीप नेक की कोई भी आपकी ड्रेस है उसके साथ आप इसे कैरी कर सकते हैं।
For some Indo western लोग जिनको silver jewellery पसंद है, ये तो उनके पास डेफिनेटली होना ही चाहिए। मैंने कुछ नए मेकअप प्रोडक्ट्स भी ट्राई किए हैं, इनको यूज़ करके मैं आपके साथ एक मेकअप लुक भी शेयर करूँगी। ये लुक काफ़ी ज़्यादा नेचुरल है तो आप भी इसे ट्राई कर सकते हैं।
सो स्किन केयर के बाद सबसे पहले मैं यूज़ कर रही हूँ ये 24 K gold primer from Purplle. ये सिलिकॉन बेस्ड है तो फाइन लाइन एंड पोर्स को ब्लर कर देता है एंड इसके ऊपर मेकअप काफ़ी अच्छा लगता है। अभी मैंने रिसेंटली एक नया हैक सीखा है जिसके अंदर ना अगर आपको नेचुरल लुक चाहिए तो बेस मेकअप करने के बाद लाइक फाउंडेशन एंड कंसीलर लगाने के बाद आप इस तरह से एक बार सेटिंग स्प्रे लगा लीजिए एंड then इसको डैप डैप कर लीजिए। तो इससे आपका क्या है, जो पाउडरी पाउडरी फेस लगता है ना वो नहीं लगेगा और पूरे मेकअप में आप मोर देन वन टाइम इस तरह से सेटिंग स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। देन इसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये पर्पल का ब्लश। गाइस ये जो ब्लश है ना ये बहुत ही बढ़िया है। लाइक like, इसकी जो पिगमेंटेशन है वो इतनी ज़्यादा सटल है एंड बिल्कुल भी पाउडरी नहीं लगती, तो बहुत ही नेचुरल लुक आता है। इसके अंदर पिंक एंड देन पीच हर तरह के टोन्स हैं, सिक्स शेड्स इसके अंदर मिलेगी एंड ये मस्ट हैव है। लाइक बहुत ही अफोर्डेबल रेंज में अगर आपको सारे कलर्स चाहिए ब्लश के अंदर तो ये जो सिक्स पैलेट पैन है आई थिंक ये सबसे बेहतर रहने वाला है। सो, मेरा तो ये फेवरेट बन गया, मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। यू कैन सी कितना सटल इसके अंदर कलर पिगमेंटेशन है। नाउ इसके बाद मैं आई मेकअप स्टार्ट कर रही हूँ। आई मेकअप में मैं ये यूज़ कर रही हूँ पर्पल का dark crescent total filler eyebrow palette. ये पाउडर पैलेट है, इसके अंदर ब्रश भी है, स्पूली है एंड साथ में आपको ब्लैक ब्लैक एंड ब्राउन दो शेड्स मिलेंगे। सो आप देख सकते हैं बीच बीच में मेरे पे आईब्रो के अंदर you know बिल्कुल भी हेयर नहीं है, तो वहाँ पे मैं वो डार्क जो ब्लैक वाला है वो यूज़ करती हूँ एंड देन आईब्रो गैप्स को फिल करने के लिए मैं ब्राउन वाला यूज़ कर रही हूँ। सो इससे काफ़ी नेचुरल लुक आ गई। देन मैं आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ। ये आई शेडो है, ये है क्रीसेंट आई शेडो पैलेट जिसके अंदर नाइन शेड्स मिलती हैं। पिंक एंड पर्पल टोन है, मैट है एंड शिमर भी है। बहुत ही अच्छा कलर you know इसके अंदर पैलेट है। सो, बिल्कुल सिंपल सा आई मेकअप मैं कर रही हूँ। सबसे पहले क्रीज लाइन को क्रिएट कर रही हूँ थोड़ी सी डार्क शेड से एंड वही सेम मैं लोअर लैश लाइन पे यूज़ कर रही हूँ एंड देन एक शिमर लेके और पूरे आईलिड पे लगा रही हूँ। ये सबसे सिंपल तरीका है आई मेकअप करने का। बस आपको थोड़ा सा ना प्रिसाइजली करना होता है कि बहुत ज़्यादा बाहर ना निकले एंड बहुत ज़्यादा कलर एकदम से मत ले लो, थोड़ा थोड़ा करके फिर उसे बिल्डअप कर सकते हैं। सो, इस तरह से ये वाला आई पैलेट भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। देन मैंने काजल यूज़ की है winking together kajal from Purplle.
ये काफ़ी इंटेंस
काजल है एंड बिल्कुल भी स्मज नहीं होती, पूरे दिन चलती है। एंड देन मैंने जो आईलाइनर यूज़ किया है ये है जेल आईलाइनर फ्रॉम पर्पल। इसके अंदर ना आपको कैप के अंदर ही एक ब्रश मिल जाएगी एंड देन ये जेल आईलाइनर है एंड आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मैं विंग क्रिएट कर सकी। एंड इसके अंदर भी अच्छा ये है कि एक तो बहुत ही जेट ब्लैक अगर आपको लुक चाहिए तो आप क्रिएट कर सकते हैं, साथ में ये भी स्मज प्रूफ है।
एंड देन मैंने मस्कारा यूज़ किया है। इसका वॉन्ड बिल्कुल सही है, इसके अंदर ना लोअर लैश के ऊपर भी आप आसानी से लगा सकते हैं क्योंकि बहुत बड़ी ब्रशल्स नहीं है, यूनिफॉर्म कोट होगी, बिल्कुल भी क्लम्पी नहीं लगती आइज़, नेचुरल लुक आता है। देन मैंने हाइलाइटर यूज़ किया है अपने हाई पॉइंट्स पे एंड ये है light weight illuminating highlighter and shade है इसका ब्रॉन्ज एंड इसे आप आई मेकअप में भी यूज़ कर सकते हैं। नाउ लिपस्टिक, लिपस्टिक जो है ये मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगी। ये है matte liquid lipstick from Purplle
and इसका शेड है 14 चेरी किस।
ये लिपस्टिक मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगी, सो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी। डे टू डे लाइफ में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं एंड समर्स में तो बहुत ही सुंदर लगने वाला ये colour. This is the final makeup. ज़रूर बताइएगा आपको कैसा लगा। सो, देख सकते हैं जो बिल्कुल नेचुरल मेकअप पसंद करता है ना वो इन सबको ट्राई कर सकता है मेकअप प्रोडक्ट्स को। मैं इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
नाउ एक और ज्वेलरी पीस है वो भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी जो मुझे रिसीव हुई है आरी एक्सेसरीज से। ये बहुत ही प्यारे इयररिंग्स हैं एंड इनका डिज़ाइन ना मुझे इसलिए अच्छा लगा क्योंकि इनके अंदर इंडियन एंड वेस्टर्न दोनों की झलक है। ऊपर आप देख सकते हैं थोड़ा सा वेस्टर्न लुक मिलता है, नीचे पेंडेंट बिल्कुल इंडियन एंड इसमें सिल्वर एंड गोल्ड दोनों का टच है, साथ में मीनाकारी है। सो ये इयररिंग तो मेरे फेवरेट है, मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारे लगते हैं एंड इनकी क्वालिटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और सुपर लाइट वेट, आप देख सकते हैं स्टेटमेंट इयररिंग है बट बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। नाउ जो सबसे बेहतरीन पार्ट है वो है ये chikankari kurta set. ये टू पीस सेट आता है एंड ये बहुत ही सुंदर से येलो कलर के अंदर है। एंड इसका जो सबसे अच्छी चीज़ है, देखो चिकनकारी तो वैसे ही अच्छी लगती है बट अगर उसका बेस जो फैब्रिक है ना वो बहुत सुंदर हो तो और भी ब्यूटी ऐड हो जाती है। इसका फैब्रिक है मॉडल सैटन, मैंने मॉडल यूज़ किया हुआ है पर मॉडल सैटन है ना उसके अंदर एक शाइन होती है जो उसको थोड़ा सा लग्जूरियस टच देती है। सो डेफिनेटली ये कुर्ता तो मेरा one of the favourite kurta है। इंस्टाग्राम पे मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ इसे काफ़ी टाइम पहले, बहुत टाइम पहले नहीं मतलब कुछ दिन ही हुए हैं। सो अगर आपको अपडेटेड रहना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर से फॉलो कीजिए। इसके ऊपर ना जो वर्क देख रहे हैं ना बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन सफाई से हो रखा है। एंड ये जो थ्रेड है ये है रेशम का, see the beauty. And sleeves इस तरह की हैं, इस पे भी प्यारा सा वर्क हो रखा है। बैक में भी आपको एक you know थोड़ी सी बूटी मिलती है। सो, वैसे तो chikankari kurti I know सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद है, मुझे भी बहुत पसंद है, बट होता है ना जितनी भी सारी उनमें से कौन सी सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है, तो ये उनमें से एक है जो मुझे अच्छी लगती है। मुझे वाइट कलर में काफ़ी अच्छी लगती है, वो भी मेरे पास है, मैंने आपके साथ शेयर भी की हुई है। एंड नाउ ये येलो कलर में है जो बिल्कुल समर अप्रोप्रिएट है। गर्मियों में आप इसे कैरी करेंगे ना, इसका fabric super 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 soft है एंड लुक तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सुंदर है। एंड ये kurta set मुझे रिसीव हुआ है इंस्टाग्राम पेज से, हैंडल है उनका द विमेन जोन। सो या मैं डिटेल आपको स्क्रीन पे एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप चेकआउट कर लेना। इसके साथ जो बॉटम आता है ना वो है वाइट कलर के अंदर, ये स्ट्रेचेबल फैब्रिक है सो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा। एंड ये स्ट्रेट फिट के अंदर है, यहाँ पर भी आपको ये चिकनकारी वर्क मिलता है।
सो, या ये है पूरा सूट सेट, काफ़ी ज़्यादा मुझे प्यारा लगा। एंड ज़रूर से मुझे बताइएगा ये kurta set या ये जो भी ज्वेलरी पीसेस मैंने आपके साथ शेयर करी आपको कैसी लगी, एंड इस तरह की वीडियोस आप आगे भी देखना चाहेंगे तो। चलिए इसी के साथ आज की वीडियो मैं एंड करती हूँ और बहुत जल्दी मिलती हूँ आपसे in the next one. Till then take care, bye bye.